नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। ये पत्तियां पथरी से लेकर डायबिटीज का रामबाण इलाज है। बस इनका उपयोग इस तरह करना होगा आपको। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। हम हमारे शरीर को स्वस्थ करने के लिए महंगी से महंगी दवाइयों का उपयोग करते हैं, लेकिन फिर भी कई बार हम जो सोचते हैं वैसे परिणाम हमें नहीं मिल पाते। आजकल पथरी और डायबिटीज जैसी बीमारी भारत के हर तीसरे घर में है और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस बीमारी का इलाज भी हमारे घर में ही मौजूद है। जरूरत है तो सिर्फ जानने की। दोस्तों, तभी तो कहा जाता है कुदरत का साथ, स्वस्थ और सुरक्षित आप। हम आज आपको पथरी और डायबिटीज की बीमारी के इलाज के लिए ऐसी पत्तियों के बारे में बताएंगे जो आपके घरों में मौजूद हैं और जिनका उपयोग करके आप डायबिटीज और पथरी जैसी समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं उनके बारे में। दोस्तों, डायबिटीज जैसी बीमारी के लिए तेज पत्ता रामबाण इलाज साबित हो सकता है। अगर कोई व्यक्ति तेज पत्ते का नियमित सेवन करे तो उसकी डायबिटीज को कंट्रोल में रखा जा सकता है। डायबिटीज के अलावा अगर कोई व्यक्ति पथरी से परेशान है तो उसे तेज पत्ते का सेवन जरूर करना चाहिए। उसके लिए तेज पत्ते को उबालकर फिर उसके पानी को ठंडे कर पीना चाहिए। इससे कुछ दिनों में उसको फर्क नजर आएगा और उसकी पथरी की समस्या बिल्कुल सही हो जाएगी, वह बाहर निकल जाएगी और डायबिटीज भी कंट्रोल हो जाएगी। तो दोस्तों, देर किस बात की है, अगर आप भी इन दोनों में से किसी भी परेशानी का सामना कर रहे हैं तो तेज पत्ते का उपयोग करके अपनी इस समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।